Hello everyone, target BPSC के आज के एपिसोड में आपका स्वागत है। चलिए पहले पिछला अभ्यास प्रश्न देख लेते हैं। सवाल था, बिहार औद्योगिक क्षेत्र विकास अधिनियम कब पारित किया गया था? आपके ऑप्शंस थे ए उन्नीस सौ छिहत्तर, बी उन्नीस सौ चौहत्तर, सी उन्नीस सौ पिछहत्तर, डी उन्नीस सौ सतहत्तर या फिर ई उपर्युक्त में से कोई नहीं या उपर्युक्त में से एक से अधिक। तो सही उत्तर था ऑप्शन बी उन्नीस सौ चौहत्तर। चलिए इसका विश्लेषण देख लेते हैं। बिहार में औद्योगिक क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए बिहार औद्योगिक क्षेत्र विकास अधिनियम 1974 पारित किया गया, इसलिए विकल्प बी सही जवाब है। इसी एक्ट के तहत बिहार औद्योगिक क्षेत्र विकास प्राधिकरण यानी बियाडा की स्थापना की गई। बियाडा उद्योगों की स्थापना के लिए निवेशकों को भूमि आवंटित करने वाली शीर्ष संस्था है। गौरतलब है कि बिहार की औद्योगिक कमिश्नर कचहरी पटना में है। चलिए आज का सेशन शुरू करते हैं और ये इतिहास से जुड़ा हुआ है। हमारा पहला क्वेश्चन है, सांची के स्तूप का निर्माण किस शासक ने करवाया था? ऑप्शन है A Ashoka, B Bindusara, C Kanishka, D Ajatashatru या फिर ई उपर्युक्त में से कोई नहीं अथवा उपर्युक्त में से एक से अधिक। सही आंसर है ऑप्शन ए अशोक। अशोक महान के धार्मिक प्रचार से कला को बहुत ही प्रोत्साहन मिला। कहा जाता है कि उसने तीन वर्ष के अंतर्गत चौरासी हजार स्तूपों का निर्माण करवाया। सांची का महान मुख्य स्तूप मूलतः सम्राट अशोक ने ही तीसरी सदी ईसा पूर्व में बनवाया था। बाद में इस स्तूप को सम्राट अग्निमित्र शुंग द्वारा जीर्णोद्धार करके और बड़ा व विशाल बना दिया गया। इस स्तूप के केंद्र में एक अर्धगोलाकार ईंट निर्मित ढांचा यानी हर्मिका था, जिसमें भगवान बुद्ध के कुछ अवशेष रखे थे। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन चंपारण कृषक जांच समिति के सदस्य थे? राजा हरिहर प्रसाद, डीजे रीड, महात्मा गांधी, नारायण सिंह या फिर उपर्युक्त में से कोई नहीं या उपर्युक्त में से एक से अधिक। तो सही आंसर है ऑप्शन ई। चंपारण सत्याग्रह के बाद चंपारण कृषक जांच समिति गठित की गई। इसके अध्यक्ष एफ जी स्लाई बने, जबकि इसके सदस्य थे DJ Read, Mahatma Gandhi, L C Adami, Raja Harihar Prasad, Narayan Singh और जी रैनी। इसलिए विकल्प ही सही आंसर है। एम ई एल टेनर इसके सचिव थे। बाद में राजा हरिहर प्रसाद के खराब स्वास्थ्य के कारण उनके स्थान पर महाराजा कृत्यानंद सिंह को सदस्य बनाया गया। चलिए अगला सवाल देखते हैं। पटना कलम शैली पर किन किन शैलियों का प्रभाव दिखता है? मुगल शैली, ब्रिटिश शैली, स्थानीय शैली, पहाड़ी शैली या उपर्युक्त में से कोई नहीं या फिर उपर्युक्त में से एक से अधिक। सही आंसर है ऑप्शन ई, उपर्युक्त में से कोई नहीं या उपर्युक्त में से एक से अधिक। दरअसल पटना कलम शैली पर मुगल शैली, ब्रिटिश शैली और स्थानीय शैली तीनों का प्रभाव दिखता है, इसलिए ऑप्शन ई सही आंसर है। पटना कलम शैली के चित्र लघु चित्रों की शैली के अंतर्गत आते हैं। इस चित्र शैली के तहत आम जनजीवन से संबंधित चित्र बनाए जाते हैं। इसके चित्रकारों में सेवकराम और हुलास लाल प्रमुख हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, महावीर स्वामी यति कब कहलाए? ज्ञान प्राप्त करने के बाद, गृह त्याग करने के बाद, निर्वाण प्राप्त करने के बाद, प्रथम उपदेश देने के बाद या फिर उपर्युक्त में से कोई नहीं या उपर्युक्त में से एक से अधिक।
सही आंसर है ऑप्शन बी, गृह त्याग करने के बाद। यति संस्कृत शब्द है जिसका प्रयोग संसार के माया मोह से विरक्त संन्यासी के लिए किया जाता है। इनका उद्देश्य धर्म कार्य करते हुए संसार का उपकार करना और लक्ष्य स्वयं के प्रति मोक्ष की प्राप्ति करना होता है। इस तरह तीस वर्ष की उम्र में घर बार छोड़ने के बाद महावीर स्वामी यति कहलाने लगे। आगे उन्होंने तपस्या करके कैवल्य ज्ञान प्राप्त किया। महावीर ने पार्श्वनाथ के आरंभ किए तत्व ज्ञान को परिमार्जित कर उसे जैन दर्शन का स्थायी आधार बनाया। आधुनिक काल में जैन धर्म की व्यापकता और उसके दर्शन का पूरा श्रेय महावीर को दिया जाता है। भगवान महावीर ने अपनी इंद्रियों को जीत लिया था, जिस कारण इन्हें जितेंद्र भी कहा जाता है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में इंडियन क्रॉनिकल का प्रकाशन बिहार में कहाँ से हुआ? भागलपुर, पटना, मुंगेर, मुजफ्फरपुर या उपर्युक्त में से कोई नहीं या फिर उपर्युक्त में से एक से अधिक। सही आंसर है ऑप्शन बी, पटना। अठारह सौ इक्यासी में पटना से इंडियन क्रॉनिकल नामक समाचार पत्र प्रकाशित हुआ। अठारह सौ पचहत्तर में बिहार के पहले अंग्रेजी अखबार द बिहार हेराल्ड की शुरुआत गुरु प्रसाद सेन ने की थी। बीसवीं शताब्दी की शुरुआत में राष्ट्रवादियों द्वारा द मदरलैंड और बिहार स्टैंडर्ड नाम के अन्य समाचार पत्रों का प्रकाशन किया गया। द बिहारी एवं द बिहार टाइम्स दो अखबार थे जो बिहार को पृथक प्रांत बनाने की मांग के प्रस्तुति में सक्रिय रहे। चलिए अगला सवाल देखते हैं। बौद्ध धर्म को सबसे पहले किसने राजकीय संरक्षण प्रदान किया? उज्जैन के शासक, कौशल के शासक, अवंती के शासक, बिहार के शासक या उपर्युक्त में से कोई नहीं या फिर उपर्युक्त में से एक से अधिक। सही आंसर है ऑप्शन डी, बिहार के शासक। बौद्ध धर्म को अनेक राजवंशों द्वारा राजकीय संरक्षण दिया गया, मगर कालक्रम के हिसाब से देखें तो बिहार के खासकर मगध के शासकों ने सबसे पहले इसे राजकीय संरक्षण प्रदान किया। अजातशत्रु, कालाशोक व अशोक मगध के ऐसे शासक थे जिन्होंने बौद्ध संगीति को संरक्षण दिया। अशोक के समय बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार अपने चरम पर था। इसने अपने पुत्रों व पुत्रियों को भी बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार में लगाया था। नेक्स्ट सवाल, व्यक्तिगत सत्याग्रह के दौरान बिहार के दूसरे व्यक्तिगत सत्याग्रही कौन बने थे? राजेंद्र प्रसाद, गिरिवरधारी चौधरी, राम मनोहर लोहिया, अनुग्रह नारायण सिंह या उपर्युक्त में से कोई नहीं या फिर उपर्युक्त में से एक से अधिक। सही आंसर है ऑप्शन डी, अनुग्रह नारायण सिंह। बिहार के दूसरे व्यक्तिगत सत्याग्रही अनुग्रह नारायण सिंह थे, जबकि प्रथम व्यक्तिगत सत्याग्रही श्री कृष्ण सिंह थे। गांधी जी के प्रस्ताव पर 17 अक्टूबर 1940 को महाराष्ट्र के पवनार आश्रम से प्रतीकात्मक विरोध स्वरूप व्यक्तिगत सत्याग्रह प्रारंभ किया गया। इस सत्याग्रह में महात्मा गांधी के द्वारा चुना गया सत्याग्रही पूर्व निर्धारित स्थान पर भाषण देकर गिरफ्तारी देता था। भाषण से पूर्व सत्याग्रही अपने सत्याग्रह की सूचना जिला मजिस्ट्रेट को भी देता था। राष्ट्रीय स्तर पर पहले सत्याग्रही विनोबा भावे थे, जबकि दूसरे जवाहरलाल नेहरू। व्यक्तिगत सत्याग्रह का अन्य नाम दिल्ली चलो आंदोलन भी था।
अगला सवाल, बिहार के किस जिले से नशाबंदी आंदोलन चलाया गया था? सारण, दरभंगा, शाहाबाद, पटना अथवा उपर्युक्त में से कोई नहीं या उपर्युक्त में से एक से अधिक। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, शाहाबाद। असहयोग आंदोलन के दौरान बिहार के शाहाबाद जिले से नशाबंदी आंदोलन चलाया गया था। इसके तहत आंदोलन के माध्यम से लोगों से नशा छोड़ने की अपील की गई थी। यह आंदोलन असहयोग आंदोलन के बैनर तले ही चलाया जा रहा था। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। महात्मा बुद्ध के लिए कहाँ के महावन में एक कुटग्रशाला का निर्माण करवाया गया था? लिच्छवी, विदेह, अंग, मगध या उपर्युक्त में से कोई नहीं अथवा उपर्युक्त में से एक से अधिक। तो सही उत्तर है ऑप्शन ए, लिच्छवी। महात्मा बुद्ध के लिए लिच्छवी के महावन में एक कुटग्रशाला का निर्माण करवाया गया था। यहाँ पर भगवान बुद्ध उपदेश देते थे। कौटिल्य ने लिच्छवी हेतु राज शब्दोपजीवी संघ का प्रयोग किया है। मगध नरेश अजातशत्रु ने वज्जी संघ को पराजित करके मगध साम्राज्य में मिला लिया था। अगला और अंतिम सवाल देखते हैं। बृहद्रथ वंश का अंतिम शासक कौन था? जरासंध, चंडप्रद्योत, शुनक, रिपुंजय या उपर्युक्त में से कोई नहीं या फिर उपर्युक्त में से एक से अधिक। सही उत्तर है ऑप्शन डी, रिपुंजय। बृहद्रथ वंश का अंतिम शासक रिपुंजय था, जबकि बृहद्रथ इसका प्रथम शासक था। रिपुंजय एक कमजोर और अयोग्य शासक था, अतः उसके मंत्री पुलिक ने उसकी हत्या करवाकर अपने पुत्र को राजगद्दी पर बैठा दिया। पौराणिक कथाओं के अनुसार बृहद्रथ वंश मगध पर शासन करने वाला एक राजवंश था। चलिए अब अभ्यास प्रश्न नोट कर लीजिए। सवाल है, मौर्य साम्राज्य की प्रशासनिक संरचना में स्थानीय शब्द कितने ग्रामों के समूह को सूचित करता था? आपके ऑप्शन है ए 800, बी 400, सी 200, डी 100 या फिर ई उपर्युक्त में से कोई नहीं अथवा उपर्युक्त में से एक से अधिक। तो सवाल का जवाब कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। मुलाकात होगी अगले एपिसोड में सवाल के जवाब के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।